नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा कांग्रेस की जो आपसी रार है वो थमने का नाम लेती नहीं। आज हरियाणा के अंदर कांग्रेस की तरफ से एक और यात्रा का आगाज हो गया। एक यात्रा चल रही है पहले से, दीपेंद्र हुड्डा निकाल रहे हैं और जवाब मांग रहे हैं नायब सिंह सैनी सरकार से, भारतीय जनता पार्टी की सरकार से दस साल का दस साल का हिसाब किताब ब्यौरा मांग रहे हैं दीपेंद्र हुड्डा। तो फिर अब kumari selja ने आज अंबाला से शुरू कर दी अपनी यात्रा। नाम तो उसका दिया है हरियाणा का हक मिलने तक। congress sandesh yatra के नाम से kumari selja की ये यात्रा चलेगी और इस यात्रा का जो मकसद है, जो बताया गया है कि हरियाणा का शहरी इलाका, यानी कि क्योंकि शहरी क्षेत्र में माना जाता है कि भारतीय जनता पार्टी ज़्यादा मजबूत है, तो कांग्रेस की मजबूत दस्तक देने के लिए kumari selja अब एक और दूसरी यात्रा की सारथी बन रही हैं। उस यात्रा को लेकर वो चलेंगी। यात्रा का आज से आगाज हो गया। समापन कहाँ होगा अभी कुछ तय नहीं है, लेकिन यात्रा चलेगी ये जरूर तय हो गया। अब सबसे बड़ी बात यह कि आप कहेंगे कि अगर हमने ये कहा कि यात्रा एक और चल रही है तो इसके अंदर कौन सी बड़ी बात हो गई, और आप ये भी कहेंगे कि भाई आप कह रहे हैं कि कांग्रेस की रार थमती नहीं, तो ये यात्राएं तो आप भी मान सकते हैं और हम भी हम भी मान सकते हैं कि पार्टी को मजबूत करने के लिए ही होंगी। लेकिन यहां जिस मुद्दे को लेकर के मैं आपके साथ हूं वो इससे थोड़ा हटके है। इसके लिए आपको जरूरी है कि हम आपको लेकर के चलते हैं लोकसभा चुनाव से पहले। आपको ध्यान होगा कि लोकसभा चुनाव से पहले भी kumari selja ने इसी प्रकार से एक यात्रा निकाली थी और उस यात्रा का नाम भी था congress sandesh yatra, यानी कि कांग्रेस का, राहुल गांधी का, मल्लिकार्जुन खड़गे का ये संदेश लेकर के चली थी यात्रा। kumari selja ने उस यात्रा में एक बस पर सवार हुई थी और बस को दिया गया था रथ का नाम, हर जगह दिया जाता है। उस बस में सवार होकर के kumari selja ने कई जिलों की यात्रा की। फरीदाबाद भी आई थी वो, फरीदाबाद में भी उनकी यात्रा आई थी, प्रथला में, बल्लभगढ़ में, कई स्थानों पर उनकी सभाएं भी हुई थी। उस यात्रा के दौरान जब वो यात्रा चली थी kumari selja की, तो हरियाणा प्रदेश कांग्रेस के प्रभारी दीपक बावरिया ने एक पत्र जारी कर दिया था और उस पत्र को जारी करके दीपक बावरिया ने कहा था कि ये कांग्रेस की अधिकृत यात्रा नहीं है, ये कांग्रेस का अधिकृत प्रोग्राम नहीं है, और अधिकृत प्रोग्राम तो वही होगा जिसे पी सी सी यानी कि प्रदेश कांग्रेस कमेटी, जिसके अध्यक्ष हैं चौधरी उदयभान, वो करेंगे।
उस बात को लेकर के, उस पत्र को लेकर के खासा विवाद हुआ था और kumari selja ने भी जवाब दे दिया था कि हम तो यात्रा निकाल रहे हैं और यात्रा निकाली जा रही है राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे का संदेश लेकर के। आपको मैं ध्यान दिला दूं कि उन्हीं दिनों में यात्रा शुरू हुई थी राहुल गांधी की, भारत जोड़ो न्याय यात्रा, जो राहुल गांधी ने पहले भी निकाली थी भारत जोड़ो यात्रा, और इस बार जो पूर्वोत्तर के राज्यों से शुरू हुई और उसका नाम दिया गया था भारत जोड़ो न्याय यात्रा। जब selja की यात्रा चल रही थी तो उसी दौरान वो यात्रा चल पड़ी। उस यात्रा के दौरान, यानी कि kumari selja की यात्रा के दौरान, एक कांग्रेस के अंदर भूपेंद्र सिंह हुड्डा गुट के समानांतर एक गुट प्रभाव में आया था पूरी तरह से और उसको नाम दिया गया एस आर के, selja, रणदीप और किरण चौधरी। किरण चौधरी जो अब भारतीय जनता पार्टी में जा चुकी हैं कांग्रेस को छोड़कर, तोशाम की विधायक तोशाम की विधायक अपनी बेटी श्रुति चौधरी के साथ में किरण चौधरी इस समय भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ले चुकी हैं, भारतीय जनता पार्टी में सक्रिय हैं। उस रथ यात्रा में, यानी कि लोकसभा चुनाव से जो पहले चली थी, जिसमें कि एस आर के, selja, रणदीप सुरजेवाला और किरण चौधरी, उस बस पर इन्हीं तीनों नेताओं के फोटोज थे। बाकी कांग्रेस के बड़े नेताओं के फोटो थे, मल्लिकार्जुन खड़गे का था, सोनिया गांधी का था, प्रियंका गांधी वाड्रा का था, राहुल गांधी का था, के सी वेणुगोपाल का था। प्रभारी का फोटो भी नहीं था उसमें, दीपक बाबरिया का। उस यात्रा के दौरान बताया जाता है कि उस समय वो मामला पहुंचा था राहुल गांधी के दरबार में और बाद में असम के अंदर उस मसले को लेकर के बैठक हुई, जिसके अंदर की kumari selja भी गई, जिसके अंदर रणदीप सुरजेवाला भी गए, भूपेंद्र सिंह हुड्डा भी गए, उदय भान भी गए, के सी वेणुगोपाल भी थे, दीपक बाबरिया भी गए। वहां पर जब राहुल गांधी के दरबार में मामला उठा तो बात ये आई, दीपक बाबरिया ने भी कहा, जो राजनीतिक सूत्र बताते हैं हमारे, कि दीपक बाबरिया ने भी कहा और पी सी सी के अध्यक्ष उदय भान ने भी कहा। उन्होंने कहा कि kumari selja यात्रा निकाल रही हैं, कोई बात नहीं, लेकिन पार्टी का प्रोटोकॉल तो होना चाहिए। कहा गया कि जो चौधरी उदय भान है वो पी सी सी के अध्यक्ष हैं, अनुमति उनकी ली गई नहीं ली गई, पी सी सी का प्रोग्राम है नहीं है, लेकिन अध्यक्ष का फोटो होना चाहिए। कहा गया कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा सी एल पी के लीडर हैं, कांग्रेस विधायक दल के नेता हैं हरियाणा के अंदर, लेकिन उनका भी फोटो नहीं, दीपक बाबरिया का भी फोटो नहीं था। राहुल गांधी ने नसीहत दी, बताते हैं kumari selja को। राहुल गांधी ने कहा कि प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष का फोटो भी होना चाहिए, और साथ में पी सी सी के अध्यक्ष का फोटो भी होना चाहिए। बताया जाता है कि kumari selja ने कहा कि ऐसा कैसे हो सकता है, वो भी यात्रा निकाल रहे हैं, हमारा तो उसमें कोई नाम है नहीं। उस बात को लेकर के भी राहुल गांधी थोड़े से असहज हुए और निर्देश कर दिया गया कि भाई कांग्रेस के अंदर कहीं ऐसा प्रतीत ना हो कि कांग्रेस की गुटबाजी है। ये राहुल गांधी ने संदेश दे दिया। राहुल गांधी ने कहा कि ऐसा जब हम बाहर निकलें तो जब हम bharat jodo yatra निकाल रहे हैं, न्याय यात्रा निकाल रहे हैं, तो फिर कांग्रेस जोड़ो तो होना चाहिए, जो मूल संदेश था राहुल गांधी का, जिसके निहितार्थ थे। लेकिन मैंने जो बताया आपको कि कांग्रेस की रार है कि थमती नहीं। उसके बाद में वो यात्रा जो selja जी की यात्रा थी वो रोक दी गई बीच में ही, और चुनाव आ गया इसलिए यात्रा रोक दी गई। kumari selja ने खुद भी कहा कि लोकसभा चुनाव आने की वजह से यात्रा रोक दी गई। उसी दौरान में जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा के कार्यक्रम चल रहे थे पी सी सी के बैनर तले, जो वो विपक्ष आपके समक्ष और कांग्रेस की नीतियों को बढ़ाने बढ़ाने के लिए जो तमाम क्षेत्रों में, विधानसभा क्षेत्रों में, लोकसभा क्षेत्रों में जा रहे थे, वो प्रोग्राम भी रुक गए। अब लोकसभा का चुनाव हो गया। लोकसभा के चुनाव के अंदर कांग्रेस ने पांच सीट जीत ली। पांच सीट कांग्रेस हारी भी, लेकिन हारने का हम नहीं कहेंगे, हम तो जीतने का कहेंगे, क्योंकि कांग्रेस जीरो से चलकर और पांच पर आ गई। राहुल गांधी ने भी कहा कि बड़ा अच्छा प्रदर्शन हुआ, कांग्रेस ने पांच सीटें जीत ली। और लेकिन kumari selja के लगातार बयान आ रहे थे कि अगर टिकट वितरण सही होता तो ये सीटें ज्यादा हो सकती थी, ये सीटें ज्यादा भी हो सकती थी। खैर, उसके बाद में राहुल गांधी की बैठक हुई। राहुल गांधी, के सी वेणुगोपाल, मल्लिकार्जुन खड़गे, इन तमाम बड़े कांग्रेस के नेताओं ने अपने जो हरियाणा के कांग्रेस के नेता हैं, लगभग चौवन पचपन नेताओं की बैठक बुलाई। उस बैठक के अंदर राहुल गांधी ने फिर एक संदेश दिया। राहुल गांधी ने कहा कि सोशल मीडिया पर तो कम से कम आपका या मीडिया प्लेटफॉर्म पर आपकी ऐसी कोई बात जानी नहीं चाहिए जिससे कि ऐसा लगे कि कांग्रेस में गुटबाजी है, कांग्रेस में कोई फूट है। लेकिन इधर तो यात्रा शुरू की दीपेंद्र हुड्डा ने, हरियाणा मांगे हिसाब के नाम से लोगो जारी किया, और इधर यात्रा शुरू कर दी अब kumari selja ने। एक समानता दोनों की यात्रा में है कि जिस दिन हरियाणा मांगे हिसाब यात्रा शुरू कर रहे थे, लोगो लॉन्च कर रहे थे उसका, भूपेंद्र सिंह हुड्डा, दीपेंद्र हुड्डा और चौधरी उदयभान, तो उस दौरान उनके साथ में चौधरी वीरेंद्र सिंह भी थे, बांगर चौधरी। और दूसरी तरफ हालांकि वो यात्रा में एक दिन भी नहीं गए, कहीं भी नहीं गए किसी यात्रा में, एक दिन भी कहीं उन्होंने भागीदारी नहीं की चौधरी वीरेंद्र सिंह ने। लेकिन इधर जब kumari selja यात्रा निकाल रही हैं, congress sandesh yatra, हरियाणा का हक मिलने तक लिखा हुआ स्लोगन आपको मैंने दिखाया है, उसमें जो फोटो किया गया है, जिसके अंदर की सोशल मीडिया पे जो फोटो चल रहा है, उस फोटो में एक चीज बदली है कि किरण चौधरी जो कि कांग्रेस छोड़कर चली गई भारतीय जनता पार्टी में, उनका फोटो हट गया और जो भारतीय जनता पार्टी छोड़कर कांग्रेस में आए पुराने कांग्रेसी बांगर चौधरी, चौधरी वीरेंद्र सिंह, उनका फोटो लग गया। अब सबसे बड़ी बात यह आती है दोस्तों, जो मैंने आपसे कहा था कि कांग्रेस की रार थमती नहीं, कि कांग्रेस के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, हर जो कांग्रेस के देश के अंदर विपक्ष के नेता हैं, संसद में विपक्ष के नेता हैं, लोकसभा में राहुल गांधी और सोनिया गांधी, ये तमाम लोग चाहते हैं कि कांग्रेस के लोग आपस में मिलजुल करके दिखाई दें। राहुल गांधी का जो संदेश है, जो यात्रा तो ले चल रही है kumari selja, लेकिन जो उनका संदेश कांग्रेसियों के लिए है वो आखिर कांग्रेसियों के समझ में क्यों नहीं आता। बड़ी बात यह है कि आज भी पी सी सी अध्यक्ष उदय भान है, आज भी जो C L P leader Chaudhary Bhupendra Singh Hooda हैं, तो इधर kumari selja भी बड़ी नेता हैं। ना तो kumari selja के फोटोज दिखाई देते हैं हुड्डा साहब के प्रोग्राम में, और ना ही अब जो यात्रा शुरू हो रही है, जो यात्रा का फोटो जारी किया गया, लोगो जारी किया गया और यात्रा आज शुरू हुई, उसमें कहीं भूपेंद्र सिंह हुड्डा, दीपेंद्र हुड्डा या फिर चौधरी उदय भान के फोटो दिखाई पड़ते हैं। आखिर ऐसे कैसे कांग्रेस एक होगी? और सबसे बड़ी बात यह है कि क्या कांग्रेस को राहुल गांधी के संदेश की भी कोई चिंता नहीं है? आखिर ये जो हरियाणा कांग्रेस के नेता हैं, ये कब तक ये तेरी कांग्रेस, ये मेरी कांग्रेस, ये selja congress, ये भूपेंद्र हुड्डा कांग्रेस, कब तक ये चलेगा? और क्या ये चलते हुए भी जब आने वाले अब दो ढाई महीने में हरियाणा विधानसभा के चुनाव हैं, ऐसे में कांग्रेस के लोग कैसा प्रदर्शन कर पाएंगे? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।